पिछले वीडियो में आप लोगों ने तवानाई का बहाव गिजाई जंजीर और गिजाई जाल का मुटाला किया हैं इस वीडियो में हम तवानाई का हरम की मालूमत आसल करेंगे आईए सबसे पहले देखते हैं तक्जियाती सत्य गिजाई जंजीर में हर सत्य को तक्जियाती सत्य कहते हैं तक्जियाती सत्य यानि किसी भी जानदार का गिजाई जंजीर में वो मकाम या वो सत्य जहां रहते हुए कोई जानदार अपनी गिजा हासिल करता है उस मकाम या सत्य को तक्जियाती सत्य कहते हैं किसी भी महौली निजाम में पाई जाने वाली तक्जियाती सत्य गिजाई साज अवलिन तक्जियाती सत्य सानवी तक्जियाती सत्य और आला तक्जियाती सत्य होती है गिजा साज इस तक्जियाती सत्य पर महौली निजाम के तमाम नबतात होते है अवल इन तक्जियाती सतह पर सब्जे खोर हैवानात होते हैं सानवी तक्जियाती सतह पर गोश खोर हैवानात होते हैं और आला तक्जियाती सतह पर हमाखोर हैवानात होते हैं गिजाई जन्जीर में गिजाई अजजा और तवानाई जब एक सते से दूसरी सते में मुन्तफिल होते है तो इस वक्त इन दोनों के तनासुब में कमी वाके होती है इस तरह से जब तवानाई गिजाई साज से अवलिन तक्जियाती सते पर जाती है और फिर सानवी तक्जियाती सते पर जाती है और इसके बाद जब आला तक्जियाती सते पर जाती है तो इस दोरान तवानाई के तनासुब में कमी वाके होती है इसी को अगर हम किसी शकल के जाहिर करें तो इस शकल को तवानाई का हरम कहते है तवानाई का हरम एक मुसलसी शकल होती है जिसके खाइदे पर नबतात या गिजासाज होते है और इनका रखबा इनके पास मौजूद तवानाई को जाहिर करता है गिजासाज के बाद इस हरम में सब्जिखोर हैवानाथ आते है और इस कम रखबे के जरिये ये जाहिर किया जाता है कि सब्जिखोर हैवानाथ के पास जिजासाज के मुकाबले कम तवानाई होती है इसी सिलसले को आगे बढ़ाते हुए अगर हम आला तवानाई के तनासुब में कमे वाके होती हुई नज़र आती हैं किसी भी माहुली निजाम को तवानाई सिर्फ और सिर्फ सूरज से हासिल होती है शम्सी तवानाई को नवातार जजब करके इसकी मदद से अपनी गिजा तयार करते हैं और वहाँ से ये तवानाई सब्जिखोर हैवानात में मुन्तकिल होती है जिस दौरान इसकी मिकदार या तनासुब में कमे वाके होती है इस तड़ा से ये तवानाई मुन्तकिल होते हुए तजजिया कार तक पहुचती है लेकिन इसके बाद तवानाई दोबारा सूरज को लौटाई नहीं जाती इसलिए किसी भी माहुली निजाम में तवानाई का बहाव एक तरफा होता है हुआ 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 हुआ